ड्रामा की शुरुआत होती है जहां हम हमारी फीमेल लीड नियन नियन को अपनी बेटी रुई रुई और हमारे मेल लीड अन यान जो उसका हस्बैंड है के साथ ब्रेकफास्ट करते हुए देखते हैं। क्योंकि आज चिल्ड्रन डे होता है तो नियन नियन और अनयान मिलकर रुई रुई से वादा करते हैं कि वो उसके लिए गिफ्ट लाएंगे, जिस पर रुई रुई कहती है आप दोनों मुझे किस करो। और जब वो दोनों आगे आते हैं तो रुई रुई पीछे हो जाती है ताकि उसके मम्मी पापा एक दूसरे को किस करें। अगले सीन में हम नियन नियन को देखते हैं जो एक अस्पताल में होती है और उसका पुराना दोस्त फूजेकाई जो एक डॉक्टर है उसे बताता है कि उसे स्टेज थ्री स्टमक कैंसर है। ये सुनकर नियन नियन हैरान होकर कहती है, मुझे सिर्फ दर्द था, ये कैसे हो सकता है? जिस पर उसका दोस्त उसे बताता है कि स्टमक कैंसर इतनी जल्दी पता नहीं चलता और अब उसकी कंडीशन सीरियस है। ये सुनकर नियन नियन परेशान होकर घर चली जाती है। नियन नियन जब घर पर अनियन का इंतज़ार करती है ताकि वो अनियन को कैंसर के बारे में बता सके, तभी उसे अपने फ़ोन में चिंग चिंग का एक फ़ोटो दिखता है जो उसने सोशल मीडिया पर डाला था और लिखा था, मैं वापस चीन आ गई हूँ। नियन नियन चिंग चिंग का ये फोटो देखकर सोचती है कि चिंग चिंग ने फोटो ज़रूर मुझे दिखाने के लिए डाला है और वो अनियन की एक्स गर्लफ्रेंड रह चुकी है। उसने ये फोटो इसलिए डाला है कि वो मुझे चिढ़ा सके कि वो मेरे पति को मुझसे छीन लेगी। नियन नियन वो फोटो देखकर परेशान होती है और तभी अनियन वहां आ जाता है। अनियन जब नियन नियन को अपना जैकेट देकर रुई रुई के कमरे की तरफ जाता है तो नियन नियन उसे रोककर कहती है, तुम चिंग चिंग से मिलने क्यों गए थे? जिस पर अनियन कहता है, चिंग चिंग अभी चीन वापस आई है और उसके पति के मरने के बाद उसका और उसके बेटे का चीन में कोई नहीं है और इसलिए मैं उसे डिनर पर ले गया था। जिस पर नियन नियन गुस्सा करते हुए कहती है, तुमने रुई रुई से वादा किया था तुम उसे गिफ्ट दोगे और बाहर भी लेके जाओगे, लेकिन तुम नहीं आए। नियन नियन अनियन पर गुस्सा करती है और कहती है, चिंग चिंग अब विधवा है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम उसे सहारा देते रहो। थोड़ी ही देर बाद जब नियन नियन चेंज करके सोने के लिए तैयार होती है तो अनियन उसके करीब आने लगता है और उसे किस करते हुए कहता है, हमें एक बेटा भी करना चाहिए। जिस पर नियन नियन उसे अपनी अस्पताल की रिपोर्ट दिखाते हुए कहती है, अब मैं बच्चा नहीं कर सकती, मैं बीमार हूँ। अनियन नियन नियन की रिपोर्ट देखने ही वाला होता है और तभी चिंग चिंग का फोन आता है और चिंग चिंग रोते हुए अनियन को कहती है, उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है और वो अस्पताल जा रही है। जिस पर अनियन उसे कहता है, तुम फिक्र मत करो, मैं आ रहा हूँ। अनियन नियन नियन की बात सुने बिना चिंग चिंग के पास अस्पताल चला जाता है, जिससे नियन नियन को बहुत बुरा लगता है। अगले सुबह हम देखते हैं जब नियन नियन अनियान के ऑफिस में उसे खाना देने जाती है तो वहाँ चिंग चिंग को अनियान के कपड़े में देखकर उसे बहुत बुरा लगता है और वो अनियान को चिल्लाने लगती है। चिंग चिंग अनियान से कहती है, मुझे कल रात को बहुत गर्मी लग रही थी और इसलिए मैंने तुम्हारी शर्ट पहन ली, तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं? जिस पर अनियान कुछ नहीं कहता। चिंग चिंग नियन नियन का लाया टिफिन लेते हुए कहती है, तुम सुबह सुबह नाश्ता लाए हो उसके लिए thank you, और ये कहते हुए वो टिफिन लेने लगती हैं।
लेकिन नियन नियन टिफिन को जमीन पर गिरा देती हैं। चिंग चिंग कहती हैं, नियन नियन अगर तुम्हें मुझे खाना नहीं देना था तो मना कर देती, खाना फेंकने की क्या जरूरत थी। अनियन भी नियन नियन पर गुस्सा करने लगता है और उससे चिल्लाता है कि वो चिंग चिंग को पसंद क्यों नहीं करती। नियन नियन गुस्से में रोते हुए अनियन को अपने स्टमक कैंसर की रिपोर्ट दिखाती हैं और ये सुनकर अनियन हैरान रह जाता है। लेकिन चिंग चिंग रिपोर्ट उठाकर कहती हैं, मुझे पता है तुम मुझे पसंद नहीं करती, लेकिन मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी कि तुम मेरा मजाक उड़ाने के लिए मेरी जैसी स्टमक कैंसर की रिपोर्ट बनवाओगी और अनियन के सामने ड्रामा करोगी। चिंग चिंग की बात सुनकर अनियन को उसकी बात पर विश्वास हो जाता है और वो कहता है, चिंग चिंग को स्टमक कैंसर है और तुमने मुझे उससे दूर करने के लिए खुद की झूठी रिपोर्ट बनवाई, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो। नियन नियन अपने आप को समझाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी चिंग चिंग पेट दर्द का नाटक करने लगती है और अनियान उसे अस्पताल ले जाने लगते हैं। नियन नियन को भी उस वक्त दर्द हो रहा होता है जिस वजह से वह गिर जाती है, लेकिन अनियन उस पर ध्यान नहीं देते। अगले सीन में हम देखते हैं कि अनियन और चिंग चिंग जब अस्पताल में होते हैं, रुई रुई अनियन को फोन करके कहती है, पापा आप घर कब आओगे, मैं दो दिन से आपसे नहीं मिली हूँ। जिस पर अनियन कहते हैं, तुम फिक्र मत करो, मैं जल्द ही आता हूँ। वहीं दूसरी ओर चिंग चिंग गेट पर खड़े होकर सब बात सुन लेती है और बीमार होने का नाटक करते हुए अनियान से कहती है, डॉक्टर ने मुझे बताया है मेरी हालत बहुत ज़्यादा खराब है और क्या तुम कुछ दिन मेरे साथ रह लोगे। अगले सीन में हम नियन नियन को रुई रुई के साथ एक मॉल में देखते हैं जहां वह उसे खिलौना दिलाने ले जाती है और तभी रुई रुई की नज़र अनयान, चिंग चिंग और सियान पर पड़ती है। रुई रुई नियान नियान को कहती है, देखो मम्मी पापा उधर हैं। कुछ देर बात करने के बाद जब अनयान रुई रुई को लेकर खिलौना दिलाने के लिए आगे जाता है तो चिंग चिंग नियन नियन को कहती है, मुझे पता है तुम मरने वाली हो, लेकिन मैं अनियन को वापस तुम्हारे पास नहीं आने दूंगी। चिंग चिंग ऐसा नाटक करती है जैसे नियन नियन ने उसे गिराया हो और अनियन की सहानुभूति लेने लगती है। अनियन चिंग चिंग को उठाकर अस्पताल ले जाने लगता है और जाते हुए नियन नियन और रुई रुई को घर जाने के लिए कहता है। तनाव की वजह से नियन नियन के पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होता है और वह बेहोश हो जाती है। जब नियन नियन की आंखें खुलती हैं तो वह अस्पताल में होती हैं। फूजेकाई उसे बताता है कि वह दर्द की वजह से बेहोश हो गई थी और रुई रुई भी बहुत रो रही थी। फूजेकाई कहता है, तुम्हें जल्द ही कीमोथेरेपी शुरू करनी होगी और समय पर दवाई भी लेते रहना होगा। नियन नियन जब अपना मूड ठीक करने के लिए अस्पताल में वॉक करते हुए अनियन को कॉल करती है तो उसे अनियन की फ़ोन की आवाज़ आती है और वह एक कमरे में चिंग चिंग को देखती है जो अनियन का फ़ोन उठाकर नियन नियन से कहती है, मैं अस्पताल में हूँ और अनियन मेरे लिए खाना लेने गया है। नियन नियन गुस्से में कमरे के अंदर जाकर चिंग चिंग को थप्पड़ मारती है और वे दोनों बहस करने लगते हैं। थोड़ी ही देर में वहाँ अनियन आता है और वह नियन नियन पर गुस्सा करने लगता है, लेकिन तभी एक नर्स आकर नियन नियन से कहती है, आपको कीमोथेरेपी के लिए पेपर साइन करने चलना होगा। ये सुनकर अनियान को जैसे ही नियन नियन की बातों पर विश्वास होने लगता है, वैसे ही चिंग चिंग नर्स को इशारा करती है, जिस वजह से नर्स कहती है, मुझे माफ़ करना, मैं आपकी बात नहीं कर रही थी। चिंग चिंग अनियान को भड़काने के लिए कहती है, नियन नियन अब मेरे जैसे कीमोथेरेपी का भी नाटक करने लगी, मुझे समझ नहीं आ रहा वो ऐसा क्यों कर रही है। चिंग चिंग की बात सुनकर अनियन को गुस्सा आता है और वह नियन नियन को चिल्लाने लगता है। नियन नियन को अनियन की बातें सुनकर बहुत बुरा लगता है और वह रोने लगती है और कहती है, एक दिन तुम्हें सब सच पता चल जाएगा, बस मैं उम्मीद करती हूँ उस दिन तुम्हें अफसोस ना हो। थोड़ी देर बाद हम फूज एकाई को नियन नियन के साथ देखते हैं, जहां फूज एकाई नियन नियन से कहता है, एक बार कीमोथेरेपी शुरू हो जाएगी फिर तुम्हें अपना ध्यान रखना होगा और आराम करना होगा। नियन जब चल रही होती हैं तो अचानक उसके पेट में दर्द होने लगता है और वह गिरने वाली होती है, लेकिन फूज एकाई उसे पकड़ लेता है। वहीं दूसरी ओर अनयान यह देखकर बहुत गुस्सा होता है और फूज एकाई को चिल्लाने लगता है। अनयान गुस्से में नियन नियन को अपने साथ लेकर चला जाता है और उसे नियन नियन का दर्द भी दिखाई नहीं देता। अगले सीन में हम नियन नियन को देखते हैं जो वॉशरूम में अपना फेस वॉश कर रही होती हैं और अचानक उसे बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है और वह ज़मीन पर गिर जाती है। नियन बड़ी मुश्किल से उठकर अपने कमरे तक जाती हैं और जैसे तैसे करके अपनी दर्द की दवा लेती हैं। कुछ देर बाद जब अनियन कमरे में आता है तो वह नियन नैन को ज़मीन पर बैठा देखकर परेशान होता है और उसे उठाकर बेड पर बिठा देता है। अनियन की नज़र जब नियन नैन की दवाई पर पड़ती है तो वह गुस्से में नियन नैन को चिल्लाने लगता है और तभी हम एक फ्लैशबैक में देखते हैं चिंग चिंग जब अस्पताल में थी तो उसने कैंसर में लेने वाली दवाई ली थी। नियन नियन को दिखाते हुए बोला था कि अनयान ज़रूर उसे अपने पास रोकने के लिए ये दवा खाने का नाटक करेगी। हम वापस प्रेजेंट में आते हैं और अनयान को देखते हैं जो नियन नियन को चिल्लाते हुए कहता है कि वो ये दवा क्यों खा रही है और उसे चिंग चिंग क्या प्रॉब्लम है कि वो अपनी तबीयत खराब करने को तैयार है। अनयान की बातें सुनकर नियन नियन को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। अनयान नियन नियन की सारी दवा फ्लश करते हुए उसे नाटक बंद करने के लिए कहता है और वहां से चला जाता है। नियन नियन को बहुत बुरा लगता है और वो सोचती है अनयान को उनकी सात साल की शादी पर भरोसा नहीं है, लेकिन चिंग चिंग की बातों पर भरोसा है। अगली सीन में हम अनयान को अस्पताल में देखते हैं जहां उसका असिस्टेंट उसे एक फाइल देते हुए बताता है कि उसकी पत्नी को स्टेज थ्री स्टमक कैंसर है और वो अभी कीमोथेरेपी का फर्स्ट राउंड करवा रही है। अपने असिस्टेंट की बात सुनकर अनयान हैरान रह जाता है और फाइल को देखने लगाता है। थोड़ी देर में वहां से एक नर्स नियन नियन को लेकर जाती है और अनयान उसे देखकर उसके पास जाता है और उससे माफ़ी मांगता है। अनयान नियन नियन से पूछता है, तुम पिछले कुछ दिनों में बहुत ज़्यादा पतली हो गई हो, मुझे नहीं पता था कि तुम सच में बीमार हो। थोड़ी ही देर में वहाँ अनयान की मम्मी आती हैं और नियन नियन को देखकर उस पर गुस्सा करने लगती हैं और कहती हैं, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, तुम मुझे एक पोता नहीं दे सकती, तुम किसी काम की नहीं हो। नियन नियन अनयान की मम्मी से कहती है, मैं बहुत ज़्यादा बीमार हूँ और आपको पोते ग्रैंडसॉन की पड़ी है, रुई रुई भी तो है, आपको उसकी फिक्र क्यों नहीं होती? अनियन नियन नियन की तरफदारी करने लगता है और अपनी मम्मी को चुप रहने के लिए कहता है। अनियन की मम्मी नियन नियन से कहती हैं, मुझे पता है तुमने अपने दोस्त से गलत रिपोर्ट बनवाई है। ये सुनकर अनियन अपने असिस्टेंट से पूछता है कि नियन नियन की ये फाइल किसने बनाई है, जिस पर उसका असिस्टेंट बताता है ये फाइल फू जेकाई ने बनाई है। फू जेकाई का नाम सुनकर अनियन को बहुत गुस्सा आता है और वो नियन नियन को धिक्कारने लगता है। थोड़ी ही देर में वहाँ चिंग चिंग आती हैं और दर्द में होने का नाटक करती हैं, जिस वजह से अनियन और उसकी मम्मी दोनों ही चिंग चिंग को लेकर वहाँ से जाने लगते हैं। नियन नियन को ये सब देखकर बहुत बुरा लगता है और वो अनियन को आवाज़ देकर रोकती है और कहती है, तुम्हें मेरी कोई फिक्र नहीं है और न तुम्हें मुझ पर विश्वास है और इसलिए मैं तुम्हें डिवोर्स देना चाहती हूँ। नियन नियन रोते हुए अनियन से कहती हैं, आज तुम्हें मुझ में या चिंगचिंग में से किसी एक को चुनना होगा। अनियन नियन नियन की बातों का कोई जवाब नहीं देता और चिंगचिंग को वहां से लेकर चला जाता है, जिस वजह से नियन नियन को बहुत बुरा लगता है और वो रोने लगती है। तब हम एक फ्लैशबैक में देखते हैं कैसे नियन नियन और अनियन दोनों ने एक दूसरे को स्कूल टाइम में डेट करना शुरू किया था, लेकिन कॉलेज में अनियन ने चिंगचिंग को डेट करना शुरू कर दिया था। कॉलेज के ग्रेजुएशन डे पर वो दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आ गए थे, जिस वजह से नियन नियन प्रेग्नेंट हो गई थी। अनियन नियन नियन से ये बोलकर शादी करता है कि जो भी हुआ मैं उसकी जिम्मेदारी लेने को तैयार हूँ। शादी के बाद उनकी एक प्यारी सी बेटी रुई रुई हुई और वो दोनों शादी के बाद पिछले सात साल से साथ रह रहे हैं और अनियान हमेशा से ही एक अच्छा और जिम्मेदार पति रहा है तथा रुई रुई के लिए पिता का रोल निभा रहा है। हम वापस प्रेजेंट में आते हैं और नियन नियन फू जेकाई से कहती हैं, तुम मुझसे वादा करो, चाहे कुछ भी हो जाए तुम अनियन को मेरे कैंसर के बारे में नहीं बताओगे। नियन नियन कहती हैं, अनियन को मेरी बातों पर विश्वास नहीं है और मैं नहीं चाहती बाद में उसे जब सच पता चले तो वो खुद को गलत समझे। अगले सीन में हम नियन नियन को घर पे कुछ काम करते हुए देखते हैं और तभी वहां अनियान आता है। अनियान को देखकर नियन नियन उसे डिवोर्स पेपर दिखाते हुए कहती हैं, अब हमें डिवोर्स ले लेना चाहिए। अनियान नियन नियन की बात पर विश्वास नहीं करता और उससे चिल्लाने लगता है। नियन नियन जब अनियान को कहती हैं, हमारे डिवोर्स के बाद तुम आराम से चिंगचिंग के साथ रह सकते हो और कोई तुम्हें परेशान नहीं करेगा, तो अनियान गुस्से में नियन नियन को कहता है, सच तो ये है कि तुम अपने पुराने प्यार फू जेकाई के साथ रहना चाहती हो। नियन नियन जब कहती हैं फू जेकाई सिर्फ उसका दोस्त है, तो अनियान उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता, वहां से चला जाता है। अगले दिन जब नियन नियन ऑफिस जाती है तो उसकी असिस्टेंट उससे कहती है, आप इतने दिन छुट्टी पर थीं, आज डिज़ाइन प्रतियोगिता का रिजल्ट आने वाला है, क्या आप तैयार हैं? जिस पर नियन नियन हाँ कहती है। थोड़ी देर में ऑफिस में एक आदमी आता है और सबको बताता है कि आज से कंपनी की नई वाइस प्रेसिडेंट चिंग चिंग है। ये सुनकर नियन नियन उसे नज़रअंदाज करके वहां से जाने लगती है, लेकिन चिंग चिंग सबके सामने उसकी बेइज्जती करते हुए कहती है, तुमने जो डिज़ाइन प्रतियोगिता में दी थी वो रिजेक्ट हो गई है क्योंकि किसी ने उस डिज़ाइन पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया है। कोई भी चिंग चिंग की बातों पर विश्वास नहीं करता, लेकिन फूजेकाई सबको कहता है, मैंने सबको एक मेल किया है और उसमें तुम्हें पता चल जाएगा। कंपनी के सभी लोग नियन नियन को ब्लेम करने लगते हैं और उसके बारे में गलत बातें बोलने लगते हैं। चिंग चिंग कहती है, दस साल पहले मैंने ये डिज़ाइन खुद बनाई थी, जिस पर नियन नियन सबको कहती है, मेरी जो डिज़ाइन प्रतियोगिता में दी गई थी वो यही डिज़ाइन है जो दस साल पहले की फ़ोटो में है, लेकिन दस साल पहले ये डिज़ाइन चिंग चिंग ने नहीं बल्कि मैंने खुद बनाई थी। कोई भी नियन नियन की बातों पर विश्वास नहीं करता और चिंग चिंग भी नियन नियन के ऊपर हंसने लगती है। नियन नियन चिंग चिंग को अपने साथ ऑफिस में ले जाती है और उससे पूछती है, ये तुमने कैसे किया? जिस पर चिंग चिंग जोर से चिल्लाते हुए कहती है, मैं तुम्हें माफ़ करती हूँ क्योंकि तुम मेरी पुरानी क्लासमेट हो। चिंग चिंग जोर से ऐसा इसलिए कहती है ताकि ऑफिस के लोग उसकी आवाज़ सुन पाएं। नियन नियन चिंग चिंग को सच बताने के लिए कहती है, जिस पर चिंग चिंग कहती है, स्कूल टाइम में मैंने तुम्हारे डिज़ाइन चुराए थे और वो मेरे पास हैं। नियन नियन चिंग चिंग के पास कटर लेकर उसे डराने लगती है, जिस वजह से चिंग चिंग बहुत ज़ोर से चिल्लाती है और ऑफिस के सभी लोग ऑफिस के अंदर आ जाते हैं। अगले सीन में हम अनियन और चिंग चिंग को डिज़ाइन प्रतियोगिता की अवार्ड सेरेमनी में जाते हुए देखते हैं, जहां एक लड़की अनाउंसमेंट करते हुए कहती है कि इस बार के प्रतियोगिता की विनर है चिंग चिंग। जब चिंग चिंग स्टेज पर अवार्ड लेने जाती है तो अचानक वहां पर नियन नियन और फू जेकाई आते हैं। नियन नियन सबके सामने कहती हैं, चिंग चिंग ये अवार्ड डिजर्व नहीं करती क्योंकि ये उसकी डिज़ाइन नहीं है। कोई भी नियन नियन का विश्वास नहीं करता और चिंग चिंग भी नियन नियन को चिल्लाने लगती हैं। नियन नियन सबके सामने कहती हैं, चिंग चिंग ने पहले मुझसे मेरा पति छीन लिया और अब मेरे डिज़ाइन को वो खुद का बता रही है और जो अवार्ड मुझे मिलना चाहिए वो भी खुद ले रही है। अनियन नियन नियन को चुप कराने की कोशिश करता है, लेकिन वो सबके सामने चिंग चिंग को गलत बोलने लगती हैं और उससे पूछती हैं, क्या तुम ये साबित कर सकती हो कि ये डिज़ाइन तुम्हारे हैं? जिस पर वो कहती हैं, ये मेरे मेल पर सेव हैं तो मेरे ही हुए। नियन नियन जब चिंग चिंग से पूछती हैं कि तुमने अपनी डिज़ाइन में प्लेन क्यों बनाए हैं, तो वो कहती हैं, क्योंकि उस समय प्लेन के बारे में न्यूज़ आई थी और इसलिए मैंने ये डिज़ाइन बनाए थे। नियन नियन सबके सामने अनियन की तरफ देखते हुए कहती हैं, मैं जब स्कूल में थी तो मुझे एक लड़का पसंद था और उस लड़के को एयरप्लेन बहुत पसंद थे। वो लड़का हर समय एयरप्लेन के बारे में किताब पढ़ता रहता था और इसलिए मैंने ये डिज़ाइन बनाए थे। ये सब सुनने के बाद चिंग चिंग उस पर चिल्लाने लगती हैं और जैसे ही उसे लगता है कि अन यान को नियन नियन की बातों पर विश्वास हो रहा है तो वो अन यान को नियन नियन के खिलाफ भड़काने लगती हैं। चिंग चिंग की बातें सुनकर कोई भी नियन नियन की बातों पर विश्वास नहीं करता और जब नियन नियन अनियन से कहती हैं, तुम बताओ अगर तुम्हें सच नहीं पता, तो नियन नियन अनियन को उम्मीद से देखती हैं और उसे सबके सामने सच बोलने के लिए कहती हैं। कुछ देर कोशिश करने के बाद जब अनियन उसकी बात नहीं मानता और चिंग चिंग की तरफदारी करता है तो नियन नियन कहती हैं, अब अगर अनियन मेरा साथ नहीं दे रहा तो मैं आप सबको एक दूसरा सबूत देती हूँ जिससे ये साबित हो जाएगा कि ये डिज़ाइन मेरी है। नियन नियन चिंग चिंग से ज्वेलरी डिज़ाइन दिखाते हुए पूछती हैं कि इस जगह पर ये ड्राइंग पर रंग डार्क क्यों है, तो चिंग चिंग कहती हैं, ये तो बच्चों को भी पता होता है कि रंग और शेडिंग करते वक्त कुछ जगह पर डार्क और कुछ जगह पर लाइट रंग करते हैं और इसलिए मेरी डिज़ाइन में भी ऐसा ही है। नियन नियन सबके सामने कहती हैं, चिंग चिंग झूठ कह रही है क्योंकि ये डिज़ाइन मैंने बनाई है, मुझे पता है कि यहाँ पर कलर डार्क क्यों है। नियन नियन सबको बताती है कि उसने डिज़ाइन की ड्राइंग पर दिल बनाकर अपना और अनियान का इनिशियल लिखा था, जिससे उसे हमेशा इस ड्राइंग को देखकर स्कूल टाइम की याद आए और इसलिए ये रंग डार्क है। चिंग चिंग गुस्से में नियन नियन पर चिल्लाते हुए कहती है, तुम्हारे बोलने से ये साबित नहीं होता और ऐसा करना संभव नहीं है। सभी लोग चिंग चिंग की तरफदारी करने लगते हैं और इसलिए नियन नियन सबके सामने उस डिजाइन की फोटो को झूम करवाकर सबको दिखाती है कि वो सच बोल रही है। डिजाइन पर दिल के साथ नियन नियन और अनियन के इनिशियल्स देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं और उन्हें नियन नियन की बातों पर विश्वास हो जाता है। गुस्से में सभी लोग चिंग चिंग के बारे में गलत बातें बोलने लगते हैं और उसके ऊपर चीज़ें फेंकने लगते हैं, जिस वजह से उसे बहुत बुरा लगता है। सारी सच्चाई सामने आने के बाद भी अनियन चिंग चिंग की तरफदारी करते हुए नियन नियन को चुप रहने के लिए कहता है, जिससे नियन नियन को बहुत बुरा लगता है और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। चिंग चिंग बेहोश होने का नाटक करती है और अनियान उसे उठाकर वहां से ले जाता है, जबकि नियन नियन वहीं खड़ी रह जाती है। अगले सीन में हम अनियान को देखते हैं जो अस्पताल में चिंग चिंग से कहता है, तुम सच बताओ क्या वो डिज़ाइन तुम्हारे हैं? जिस पर चिंग चिंग कहती है, हाँ वो डिज़ाइन मेरे हैं, और नाटक करने लगती है, जिससे अनियान को बहुत गुस्सा आता है और वो चिंग चिंग पर चिल्लाने लगाता है। अनियान पूछता है, क्या ये डिज़ाइन तुमने बनाई है? तो चिंग चिंग उसे बताती है कि ये डिज़ाइन बहुत समय से उसकी किताब में थी, लेकिन उसने ये नहीं बनाई। सच सुनकर अनियान को बहुत गुस्सा आता है और वो चिंग चिंग पर चिल्लाने लगाता है, तुम्हारी वजह से मेरा परिवार बर्बाद हो जाता, तुम्हारी वजह से नियन नियन को इतना बुरा लगा, अब मैं तुम्हारे पास नहीं रह सकता। अनियान की बात सुनकर चिंग चिंग घबरा जाती है और अनियान से कहती है, मैंने स्कूल टाइम पर तुम्हें अपनी एक किडनी दी थी, जिस वजह से तुम आज जिंदा हो और तुमने मुझे वादा किया था कि तुम मेरे साथ रहोगे। जिस पर अनियन गुस्से में उससे कहता है, मैंने वादा किया था तुम्हारी मदद करने का और मैं वो कर रहा हूँ।
अनियन गुस्से में वहां से चला जाता है। अनियन के जाने के बाद चिंगचिंग किसी को कॉल करती है और कहती है, तुम नियन नियन को जान से मार दो। थोड़ी ही देर में वहां एक आदमी आता है जो चिंगचिंग पर चिल्लाने लगता है। असल में वो आदमी नियन नियन का पिता है और उसने जिस औरत से दूसरी शादी की थी, चिंगचिंग उस औरत की बेटी है। चिंगचिंग उसके पिता को कहती है, आप नियन नियन को जान से मार डालो और मैं अनियन से शादी करके आपको बहुत सारे पैसे दूंगी, जिस पर वो मान जाता है। अगले सीन में हम अनियन को देखते हैं जो घर पर नियन नियन को मनाने की कोशिश करता है और उससे माफ़ी मांगते हुए कहता है, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारी बातों पर विश्वास नहीं किया। नियन नियन रोते हुए अनियन को बताती है कि शुरू से उसने नियन नियन की जगह चिंग चिंग पर भरोसा किया है। नियन नियन स्कूल टाइम से अनियन को पसंद करती थी और शादी के बाद वो बहुत खुश थी कि उसने जिस लड़के को शुरू से प्यार किया था, आज उसने उस लड़के के साथ शादी की। नियन नियन बताती है कि उसे शुरू से लगता था कि अनियन भी उसे प्यार करने लगा था, लेकिन चिंग चिंग के आने के बाद उसे पता चला कि अनियन कभी उसे प्यार नहीं करता था, इसलिए अब वो इस घर में नहीं रह सकती और वो घर छोड़कर जाना चाहती है, जिस पर अनियन उसे मनाने की कोशिश करता है और समझाता है कि वो जो सोच रही है वो सही नहीं है। अनियन नियन नियन से एक आखिरी मौका मांगता है, जिस पर नियन नियन उसे कहती है, ठीक है, तुम कल उस जगह आओ और मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ। जब अनियन पूछता है किस जगह पर, तो नियन नियन कहती हैं, मैं तुम्हें कल ही एड्रेस भेज दूंगी और तुम उस एड्रेस पे आ जाना। अनियन नियन नियन की बात मान लेता है और उसे हाँ कहता है तथा उससे माफ़ी भी मांगता है। अगले दिन हम नियन नियन को अस्पताल में देखते हैं, जहां फूजेकाई उसे एक रिपोर्ट दिखाते हुए पूछता है, तुम्हारे पास सिर्फ एक किडनी क्यों है? जिस पर नियन नियन कहती हैं, मैं सिर्फ एक किडनी के साथ पैदा हुई थी। फूजेकाई नियन नियन की बातों पर विश्वास नहीं करता और बार बार पूछने के बाद नियन नियन बताती हैं कि स्कूल टाइम में उसे एक लड़का पसंद था और उसने अपनी एक किडनी उस लड़के की जान बचाने के लिए उसे दे दी थी। फूजेकाई को सुनकर समझ आता है कि नियन नियन किसी और की नहीं बल्कि अनियन की बात कर रही है। वहीं दूसरी ओर हम अनियन को देखते हैं जो नियन नियन के कहने पर अस्पताल आता है, लेकिन उसके रूम में जाने से पहले वो चिंगचिंग के रूम में जाता है, जहां डॉक्टर उसे बताता है कि चिंगचिंग की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। डॉक्टर के जाने के बाद चिंगचिंग अनियन को बताती है कि आज तक नियन नियन ने सिर्फ उसे झूठ बोला है और असल में नियन नियन उसे धोखा दे रही है। चिंगचिंग अनियन को एक पेपर दिखाते हुए कहती है, नियन नियन ने शुरू से तुमसे झूठ कहा है और वो सिर्फ फू जेकाई से प्यार करती आई है। नियन नियन ने कहा था कि डिजाइन की ड्राइंग में उसने जो इनिशियल्स लिखे थे वो तुम्हारे और उसके हैं, लेकिन सच तो ये है कि वो इनिशियल्स उसके और फू जेकाई के हैं। चिंगचिंग अनियन को बताती है कि फू जेकाई का असली नाम फू युनकी है और देखा जाए तो वो इनिशियल्स उसके हैं। चिंगचिंग की बात सुनकर।
अनयन को बहुत गुस्सा आता है। चिंग चिंग कहती है, नियन नियन ने डिजाइन में प्लेन तुम्हारे लिए नहीं बनाया था, बल्कि उसने वो फू जेकाई के लिए बनाया था, क्योंकि फू जेकाई के पिता पायलट हैं और इसलिए उसने ये सब किया। वहीं दूसरी तरफ हम चिंग चिंग और नियन नियन के पिता को देखते हैं जो नियन नियन के अस्पताल रूम में जाते हैं और वहां जाकर लड़ाई करने लगते हैं। वो जोर जोर से नियन नियन पर चिल्लाता है और फूजेकाई उसे चुप रहने के लिए कहता है, लेकिन वो फूजेकाई की बात नहीं सुनता। वो फूजेकाई को कहता है कि तुम्हें अनियान को डिवोर्स देना होगा ताकि चिंग चिंग अनियान से शादी कर सके, जिस पर नियन नियन कहती है, मुझे पता है आप ये सब पैसे के लिए कर रहे हो। तब हम एक फ्लैशबैक में देखते हैं कि कैसे नियन नियन और अनियन की शादी के बाद नियन नियन के पिता बार बार उसके घर उससे पैसे मांगने आते थे, लेकिन नियन नियन ने उन्हें वहां से भगा दिया था। हम वापस प्रेजेंट में आते हैं जहां हम देखते हैं कि नियन नियन और उसके पिता की लड़ाई के बीच उसके पिता ने उसे इतनी जोर से मारा कि उसके गाल लाल हो गए और उसके मुंह से खून भी आने लगा। थोड़ी ही देर में वहां अनियान आता है और उसे देखकर नियन नियन के पिता अच्छा बनने का नाटक करने लगते हैं और कहते हैं, मैं जब यहाँ से जा रहा था तो मैंने इस डॉक्टर और नियन नियन को किस करते हुए देखा और मुझे बहुत गुस्सा आया, जिस वजह से मैं इन्हें समझाने आया था, लेकिन ये लोग मुझसे लड़ाई करने लगे। नियन नियन अनियान को बताती है कि ये सब झूठ है और फू जेकाई सिर्फ उसका अच्छा दोस्त है, लेकिन चिंग चिंग की बातें सुनने के बाद अनयान को नियन नियन की बातों पर विश्वास नहीं होता और वो गुस्सा करने लगता है और नियन नियन पर चिल्लाता है। ये सब देखकर फूजेकाई को बहुत बुरा लगता है और वो आन यान को किडनी के बारे में सब सच बताने लगता है, लेकिन नियन नियन उसे रोक लेती है। फूजेकाई गुस्से में नियन नियन की रिपोर्ट अनियान पर फेंकता है, लेकिन नियन नियन उस रिपोर्ट को बेड के नीचे कर देती है और फूजेकाई को चुप रहने के लिए कहती है। अनियान गुस्से में नियन नियन पर चिल्लाने लगता है और तभी नियन नियन को अनियन की जैकेट से चिंग चिंग का परफ्यूम की खुशबू आती है। जब वो अनियन से पूछती है कि क्या तुम मेरे पास आने से पहले चिंग चिंग के पास गए थे, तो अनियन कहता है, हाँ, मैं पहले चिंग चिंग के पास गया था और उसने मुझे तुम्हारे और फू जेकाई के बारे में सब सच बता दिया। अनियान ये कहकर गुस्से में वहां से चला जाता है। अगले सीन में हम अनियान को देखते हैं जो फू जेकाई से मिलने जाता है। फू जेकाई उसे स्क्रीन में बताता है कि नियन नियन के पास सिर्फ एक किडनी है और उसने अपनी दूसरी किडनी तुम्हें स्कूल टाइम में दी थी, लेकिन तभी अचानक स्क्रीन पर दो किडनी वाली फोटो आती है और अनियन फू जेकाई पर चिल्लाते हुए कहता है, तुमने मुझे झूठ बोलने की कोशिश क्यों की? वहीं दूसरी ओर हम नियन नियन और चिंग चिंग को देखते हैं जो आपस में बहस कर रहे होते हैं। चिंग चिंग नियन नियन को कहती हैं, तुम्हें याद होगा कि तुमने कसम खाई थी, तुम कभी अनियान को नहीं बताओगी कि तुमने अपनी किडनी उस वक्त उसे दी थी। चिंग चिंग कहती हैं, अगर तुम अनियन से प्यार करती हो तो तुम उसे कभी सच नहीं बता सकती, क्योंकि अगर तुम ऐसा करती हो तो अनियान बहुत बुरी तरह मर जाएगा।
चिंग चिंग को लगता है कि अनियन आ रहा है तो वो गिरने का नाटक करती हैं और इल्ज़ाम नियन नियन पर लगाती हैं। अनियन गुस्से में नईन नईन से चिल्लाता है, तुम्हें इतना भी नहीं पता कि बीमार इंसान के साथ किस तरह रहना चाहिए। जिस पर नईन नईन कहती हैं, मैंने कुछ नहीं किया, चिंग चिंग गिरने का नाटक कर रही है। अनियन गुस्से में कहता है, चिंग चिंग कोई नाटक नहीं कर रही, नाटक तो फूजेकाई कर रहा है। अनियान नियन नियन को बताता है कि फूजेकाई ने अभी उसे झूठ बोला और ये बताने की कोशिश की कि तुम्हारे पास सिर्फ एक किडनी है, हम दोनों के लिए यही बेहतर होगा अगर हम अलग हो जाएं। तभी वहां चिंग चिंग आती है और चिल्लाते हुए नियन नियन से कहती है, मुझे पता है तुम ऐसा इसलिए कर रही हो ताकि तुम डिवोर्स देकर अनियान से उसकी प्रॉपर्टी और घर ले सको। नियन नियन चिंग चिंग की बात पर कुछ बोलने से पहले ही अनियन नियन नियन को अपने साथ ले जाकर चला जाता है। अगले सीन में हम अनियन को देखते हैं जो नियन नियन को अपने साथ उनके पुराने स्कूल में लाता है। स्कूल में आकर नियन नियन को याद आता है कि कैसे वो और अनियन यहाँ पर आइसक्रीम खाया करते थे। पुरानी बातें सोचकर वो मुस्कुराती है और तभी अनियन आइसक्रीम लेकर वहाँ आता है और नियन नियन को देते हुए कहता है, तुम्हें पता है मुझे अब भी याद है कि ये तुम्हारी फेवरेट आइसक्रीम है और ये सिर्फ यहीं मिलती है। अनियन नियन नियन से कुछ देर बात करता है और फिर उसे एक दूसरी जगह ले जाता है। नियन नियन उस जगह पर अपनी पुरानी ड्राइंग देखकर बहुत खुश होती है। नियन नियन अनियन से पूछती है, अगर उस वक्त दादी तुम्हें मेरे साथ शादी करने के लिए नहीं बोलती तो क्या तुम मुझसे शादी करते? जिस पर अनियान कहता है, मैं तुमसे शादी ज़रूर करता। वो दोनों ऐसे ही बातें करते हैं और नियन नियन अनियान से पूछती हैं, क्या तुम स्कूल टाइम में भी मुझसे प्यार करते थे? जिस पर अनियान उसे कुछ दिखाने वाला होता है, लेकिन तभी उसके पास एक कॉल आता है और वो कहता है, मैं अभी आता हूँ। नियन नियन अनियन से पूछती हैं, क्या तुम फिर से चिंग चिंग के पास जा रहे हो? जिस पर अनियन कहता है, चिंग चिंग का इस दुनिया में कोई नहीं है और मुझे उसके पास जाना ही होगा। नियन नियन रोते हुए कहती हैं, तुम बार बार मुझे छोड़कर उसके पास जाते हो। जिस पर अनियन कहता है, आज तक छिंग चिंग के साथ जो भी गलत हुआ वो मेरी वजह से हुआ है और इसलिए मैं उसे अब नहीं छोड़ सकता। अनियान नियान नियन को समझने के लिए कहता है और वहां से चला जाता है। अनियान के जाने के बाद नियान नियान की हालत बहुत ख़राब हो जाती है और वो बहुत उदास होती हैं। उसके पेट में दर्द होने लग जाता है और उसके मुंह से भी खून आने लगता है और वो वहीं बेहोश हो जाती हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि जब नियान नियन को होश आता है तो वो अस्पताल में होती हैं और फू जेकाई उसे बताता है कि वो अब ठीक हैं। जब नियन नियन पूछती हैं कि वो यहाँ कैसे आई तो फूजेकाई बताता है कि जब अनियन उसे लेकर गया था तो फूजेकाई भी उनके पीछे आया था, लेकिन ट्रैफिक में वो रास्ता भटक गया और जब वो स्कूल पहुंचा तो उसे नियन नियन वहां बेहोश मिली। थोड़ी देर बाद जब नियन नियन को अपनी तबीयत ठीक नहीं लगती और वो अस्पताल में वॉक करने लगती हैं तो उसे अनियन दिखाई देता है और ऑपरेटिंग रूम के बाहर उसे चिंग चिंग के मम्मी पापा दिखाई देते हैं।
नियन नियन बिना कुछ कहे वहां से चली जाती हैं। वहीं दूसरी ओर हम चिंगचिंग को देखते हैं जो बहुत बीमार होने का नाटक करती हैं। चिंगचिंग के मम्मी पापा बार बार अनियान से कहते हैं कि हमारी बेटी को बचा लो। तभी डॉक्टर ऑपरेशन रूम से बाहर आकर कहता है कि चिंगचिंग की बॉडी में खून की कमी हो गई है और उसे ए प्लस ब्लड चाहिए। चिंगचिंग के पिता ऐसी योजना बनाते हैं कि अस्पताल में उन्हें कहीं ए प्लस ब्लड नहीं मिलता। एन यान परेशान होता है और तभी चिंगचिंग की मम्मी अन यान के पैर पकड़कर कहती हैं, तुम्हारी वाइफ नियान नियान का ब्लड ग्रुप भी ए प्लस है, तुम उससे एम एन ए ओ कि वो चिंगचिंग की जान बचा ले। थोड़ी देर बाद हम चिंगचिंग के पापा को देखते हैं जो नियान नियन से माफ़ी मांगने का नाटक करते हैं और उससे कहते हैं कि तुम्हें अपनी बहन की जान बचानी होगी। अनियान ये बात सुनकर हैरान रह जाता है और जब वो नियन नियन से पूछता है ये सब क्या है, तो नियन नियन बताती है कि उसके पापा ने दूसरी शादी की थी और चिंगचिंग उसकी सौतेली बहन है। अनियान नियन नियन से रिक्वेस्ट करता है कि तुम चिंगचिंग को ब्लड डोनेट करो, जिस पर नियन नियन कहती है, मैं एक शर्त पर ब्लड डोनेट करूंगी, अगर तुम इस डिवोर्स अग्रीमेंट पर साइन करो। केस नियन नियन अनियन को कहती है, इस डिवोर्स अग्रीमेंट में ये लिखा है कि तुम्हारी आधी प्रॉपर्टी और घर रुई रुई का हो जाएगा और तुम मेरे किसी भी रिलेटिव से शादी नहीं कर सकते, जिस पर अनियन गुस्से में चिंगचिंग की जान बचाने के लिए साइन कर देता है। थोड़ी ही देर में हम देखते हैं अनियन जब चिंगचिंग के ऑपरेशन रूम के बाहर होता है तब एक लड़की ए प्लस ब्लड लेकर आती है और कहती है, अब चिंगचिंग ठीक हो जाएगी। तभी अनियन के पास फूजेकाई का कॉल आता है और फूजेकाई उससे कहता है, अगर तुमने अभी आकर ऑपरेशन के पेपर पर साइन नहीं किया तो नियन नियन की जान बचाना मुश्किल होगा। फूजेकाई की बात सुनकर अनियन डर जाता है और जल्दी से उसके पास जाता है। अनियन जब फूजेकाई से पूछता है ऐसा कैसे हो सकता है, नियन नियन की बॉडी में इतना ब्लड कम कैसे हो सकता है, तो फूजेकाई उससे कहता है, तुमने नियन नियन के बारे में नहीं सोचा और उस पेपर पर साइन कर दी, तुम्हारी वजह से उसकी हालत इतनी खराब है। अनियन को अपनी गलती का एहसास होता है और वो ज़मीन पर बैठकर बहुत उदास होता है। थोड़ी देर बाद फूजेकाई आकर बताता है कि नियन नियन अब खतरे से बाहर है, लेकिन वो बहुत बीमार है। फूजेकाई की बात सुनकर अनियन को बहुत गुस्सा आता है और वो चिंगचिंग के हॉस्पिटल रूम में जाता है और चिंगचिंग को चिल्लाने लगता है। अनयान अपने बॉडीगार्ड्स को कहकर चिंगचिंग के पापा और मम्मी को वहां से ले जाने के लिए कहता है और जब चिंगचिंग अनियन से माफ़ी मांगती है तो वो उससे ये कहकर चला जाता है कि तुम्हारी वजह से मेरी वाइफ की हालत बहुत ख़राब है और अब मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अगले सीन में हम अनियान को नियन नियन के पास बैठे देखते हैं जहां उसे अपनी गलती का एहसास होता है और वो बहुत उदास होता है। तभी वहां उसकी मम्मी आती हैं और वो कहता है, आप यहाँ क्यों आए हो? नियन रोते हुए अनियन पर गुस्सा करती हैं और उससे चिल्लाती हैं कि तुम रुई रुई को अपने साथ लेकर गए थे तो फिर उसकी ये हालत कैसे हुई? अनियन बताता है कि जब वो रुई रुई के साथ जा रहा था तब चिंगचिंग अचानक बेहोश हो गई थी और उसने उसे अस्पताल के अंदर छोड़कर जब वापस बाहर आया तो रुई रुई वहां बेहोश पड़ी थी।
तभी अनियन का असिस्टेंट आकर बताता है कि रुई रुई जहां गिरी थी वहां के सीसीटीवी कैमरास काम नहीं कर रहे थे। नियन नियन गुस्से में चिल्लाते हुए अनियन को कहती हैं, ये सब छिंग छिंग ने करवाया है। और तभी डॉक्टर आकर सबको बताता है कि रुई रुई को कोमा में रखा गया है और उसकी हालत बहुत खराब है। अगले सीन में हम देखते हैं अनियन की मम्मी जब अस्पताल आती हैं तो वहां सियन अनियन की मम्मी को देखकर दादी बुलाने लगते हैं। असल में ये सब छिंग छिंग की प्लानिंग होती है। चिंग चिंग जब सियन को वहां से ले जाने लगती है तो अनियन की मम्मी को लगता है कहीं सियान अनियन का बेटा तो नहीं। अनियन की मम्मी सियान और चिंग चिंग को रोककर पूछती हैं, सियान का पापा कौन है? जिस पर सियान कहता है, मेरे पापा अनयान हैं। और ये सुनकर अनयान की मम्मी हैरान रह जाती हैं और नियन नियन को नींद आ जाती है। थोड़ी देर बाद जब नियन नियन की नींद खुलती है तो वो फिर से रुई रुई को देखने लगती है और तभी अनियान के पास उसकी मम्मी का फ़ोन आता है। अनियान जब उसकी मम्मी के पास जाता है तो उसकी मम्मी बताती हैं कि सियान उसका बेटा है, जिस पर अनियान कहता है ऐसा नहीं हो सकता। चिंग चिंग बताती है कि सात साल पहले जब उसे बहुत ड्रिंक की थी और वो एक होटल रूम में था, तब उनके बीच बहुत कुछ हुआ था और तभी वो प्रेग्नेंट हो गई थी, लेकिन अनियान उसकी बात का विश्वास नहीं करता। और अनियान की मम्मी अनियान को एक रिपोर्ट दिखाते हुए कहती हैं, ये देखो मैंने डीएनए टेस्ट करवाया था। अनियान वो रिपोर्ट देखकर हैरान रह जाता है। अगले सीन में हम नियन नियन को देखते हैं जिसे फू जेकाई बताता है कि उसे अभी अभी एक बात पता चली है। फू जेकाई नियन नियन को डीएनए का पेपर देते हुए कहता है, सियान अनियान का बेटा है। अगले सीन में हम देखते हैं नियन नियन और अनियान डिवोर्स पेपर साइन करते हैं और अनयान अपनी सारी प्रॉपर्टी रुई रुई के नाम कर देता है और हमेशा के लिए घर छोड़कर चला जाता है। अनयान के जाने के बाद नियन नियन घर के अंदर और अनियन घर के बाहर बहुत रोते हैं। वो दोनों एक दूसरे को नहीं छोड़ना चाहते थे, लेकिन अनयान को जब पता चला कि वो सियान का पिता है और उसने नियन नियन को नशे की हालत में धोखा दिया तो वो डिवोर्स के लिए मान गया। वहीं दूसरी ओर नियन नियन अनियन से बहुत प्यार करती थी, लेकिन वो बार बार चिंग चिंग की वजह से परेशान हो चुकी थी और इसलिए ये डिवोर्स उन दोनों को बहुत हर्ट कर रहा था। अगले सीन में हम अनियन को देखते हैं जो अस्पताल में चिंग चिंग के पास जाता है और सियान जो सो रहा होता है उसे अपने साथ ले जाने लगता है। तभी चिंग चिंग को अनियन के बैग में अनियन और नियन नियन का डिवोर्स एग्रीमेंट दिखता है और वो ये सोचती है कि नियन नियन ने सारी प्रॉपर्टी अपने नाम कर ली तो क्या हुआ, पापा के ऊपर बहुत सारा कर्जा है और मैं उन लोगों को बता दूंगी जिन्होंने पापा से कर्जा लिया कि नियन नियन भी पापा की बेटी है और फिर नियन नियन के पास कुछ नहीं बचेगा। चिंग चिंग प्लानिंग करती है कैसे वो रुई रुई को मार देगी और सारी प्रॉपर्टी नियन नियन से हाथ से निकल जाएगी और उसके पास कुछ नहीं बचेगा।
अगले सीन में हम देखते हैं एक नर्स रुई रुई को लगी बोतल में एक ड्रग मिला देती है। अगली सुबह जब नियन नियन को पता चलता है कि उसकी बेटी की हालत ठीक नहीं है तो वो अस्पताल जाती हैं और वहां वेंटिलेटर पर स्ट्रेट लाइन देखकर परेशान हो जाती हैं और बेहोश हो जाती हैं। नियन नियन की जब आंख खुलती है तो वो बहुत परेशान होती हैं। फुजेकाई उसे समझाने की कोशिश करता है। फुजेकाई नियन नियन को बताता है कि नर्स ने रुई रुई को गलत दवा दे दी थी, जिस वजह से उसका लिवर डैमेज हो गया है और उसे लिवर ट्रांसप्लांट की ज़रूरत है। फुजेकाई की बात सुनकर नियन नियन बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। फुजेकाई नियन नियन को बताता है कि अनियान ने लिवर ट्रांसप्लांट के लिए हाँ कर दी है और जल्द ही रुई रुई की सर्जरी शुरू होगी। फुजेकाई साथ ही ये भी बताता है कि उसके पापा ने बहुत सारा कर्जा ले रखा है। अगले सीन में हम अनियान को देखते हैं जो रुई रुई के साथ ऑपरेशन रूम में होता है और उससे कहता है, तुम फिक्र मत करो, तुम जल्द ही ठीक हो जाओगी। वहीं दूसरी ओर नियन नियन रूम के बाहर परेशान होती रहती हैं और थोड़ी देर बाद डॉक्टर बाहर आकर उनसे बताता है कि सर्जरी सफल रही, लेकिन अभी उन्हें आईसीयू में ही रहना होगा क्योंकि अनियान और रुई रुई दोनों की हालत क्रिटिकल है। थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि नियन नियन अस्पताल बेड पर होती है और जब उसे होश आता है तो फूजेकाई उसे बताता है कि रुई रुई की हालत अब पहले से ठीक है और उसे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। फूजेकाई जब रुई रुई को देखने जाता है तब चिंगचिंग नर्स के कपड़े पहनकर नियन नियन के रूम में आती है। अगले सीन में हम फूजेकाई को ऑपरेशन रूम में देखते हैं जहां वो नियन नियन की जान बचाने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसकी जान नहीं बचा पाता और नियन नियन की मौत हो जाती है, जिस वजह से फूजेकाई को बहुत बुरा लगता है और वो जोर जोर से चिल्लाते हुए रोने लगता है। वहीं दूसरी ओर अनियान को होश आता है और वो कहता है, मुझे छाती में बहुत दर्द हो रहा है और चिंगचिंग उसके पास बैठी होती है। तभी अनियान का एक असिस्टेंट आकर उसे बताता है कि रुई रुई को होश आ गया है और ये सुनकर अनियान उसके पास जाने लगता है, लेकिन उसका असिस्टेंट बताता है कि उसे अभी कोई नहीं मिल सकता। अनियान अपने असिस्टेंट को कहता है, रुई रुई के रूम के बाहर सिक्योरिटी डबल कर दो। चिंग चिंग अनियान को बताती है कि डॉक्टर ने मुझे बताया है कि केमोथेरेपी का रिजल्ट अच्छा है और मेरी तबीयत अब ठीक हो रही है। चिंग चिंग अनियान से कहती है, क्या तुम मेरे बर्थडे के लिए बहुत सारे फायरवर्क्स पूरी सिटी में लगवाओगे? क्या पता ये मेरा आखिरी बर्थडे हो। एन यान नियन नियन के बारे में सोचता है और हम फ्लैशबैक में देखते हैं कि कैसे नियन नियन और रुई रुई को फायरवर्क्स बहुत पसंद थे और इसलिए अनियान चिंग चिंग को फायरवर्क्स के लिए हाँ कह देता है। अगले सीन में हम चिंग चिंग को देखते हैं जो फायरवर्क्स देखकर खुश होती है और अनियान से कहती है, क्या तुम मुझसे शादी करोगे? और ये सुनकर सियान बहुत खुश होता है। चिंग चिंग अनियन का हाथ पकड़कर कहती है, तुम मुझसे वादा करो और शादी भी, जिस पर अनियन कहता है, मैंने शादी का वादा सिर्फ एक लड़की से किया था। चिंग चिंग और सियान मिलकर अनियन के सामने नाटक करने लगते हैं और चिंग चिंग कहती है, आज तक मैंने वेडिंग ड्रेस नहीं पहनी है और मैं मरने से पहले तुमसे शादी करना चाहती हूँ।
तभी अचानक अनियान के पास बैंक से एक कॉल आता है और एक आदमी उससे कहता है, आप बैंक आकर नियन नियन के बैंक अकाउंट बंद करो। ये सुनकर अनियान को कुछ समझ नहीं आता और जब वो बैंक वाले से कारण पूछता है तो वो बताता है कि आपकी वाइफ के मरने के बाद हमें उनके रिश्तेदार में आपका नंबर मिला है, तो आपको आकर साइन करना होगा। नियन नियन की मौत की खबर सुनकर अनियन हैरान रह जाता है। अनियन जब नियन नियन के फ़ोन पर कॉल करता है तो नियन नियन का फ़ोन फूजेकाई उठाता है। अनियन फूजेकाई से कहता है, नियन नियन को फ़ोन दो, मुझे उससे बात करनी है। जिस पर फूजेकाई उससे कहता है, अगर तुम्हें बात करनी है तो तुम्हें घर आना होगा क्योंकि वो अब नहीं रही। फूजेकाई की बात सुनकर अनियन को बहुत बड़ा झटका लगता है और वो जैसे तैसे करके अपने घर पहुंचता है। वहीं दूसरी ओर अनियन के जाने के बाद चिंगचिंग और सियान खुशी से डांस करने लगते हैं। घर पहुंचकर जब वो अपनी वाइफ की फोटो देखता है तो उसे कुछ समझ नहीं आता और वो रोने लगता है। थोड़ी देर में फूजेकाई वहां आता है और अनियान को मारने लगता है और उससे कहता है, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। नियान नियान ने तुम्हें कितनी बार बोला कि उसे कैंसर है और उसे तुम्हारी ज़रूरत है, लेकिन तुमने कभी उसकी बात पर विश्वास नहीं किया और तुम बार बार चिंगचिंग के पास जाते रहे। चोर तुम्हारी वजह से नियन नियन को इतना ज़्यादा स्ट्रेस हुआ और उसकी कंडीशन भी खराब हो गई। फूजेकाई अनियान को चिल्लाते हुए कहता है कि वो लड़की नियन नियन है जिसने दस साल पहले तुम्हें किडनी दी थी। फूजेकाई की बात सुनकर अनियन हैरान रह जाता है और उसके पैर पकड़कर उससे कहता है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। फूजेकाई अनियान को नियन नियन के फ़ोन में एक रिकॉर्डिंग सुनाता है जिसमें नियन नियन और चिंगचिंग बात कर रहे होते हैं और चिंगचिंग नियन नियन से कहती है, तुमने कसम खाई थी कि तुम अनियन को कभी ये सच नहीं बताओगी कि उसको किडनी तुमने दी है और मैंने नहीं। ये ऑडियो सुनकर अनियन को कुछ समझ नहीं आता और उसे बहुत बुरा लगता है। अनियन को एक एक करके सभी चीज़ें याद आती हैं कि कैसे नियन नियन ने, फिर उसके असिस्टेंट ने, यहाँ तक कि फूजेकाई ने भी उसे बताया था कि नियन नियन को कैंसर है और फिर भी उसने नियन नियन का विश्वास नहीं किया। उसको बहुत बुरा लगता है और वो पूरी रात नियन नियन की फ़ोटो के सामने बैठा रहता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि फूजेकाई अनियान से कहता है, तुम तीन दिन से यहीं बैठे हो और अब तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए। वैसे भी तुम्हारा और नियन नियन का डिवोर्स हो गया था। नियन नियन की मौत की वजह से अनियान को बहुत बड़ा झटका लगता है और वो पागल जैसे हंसने लगता है। अगले सीन में हम देखते हैं अनियन अस्पताल बेड पर होता है और उसकी मम्मी उसे समझाती है कि तुम जिंदगी में आगे बढ़ो और चिंगचिंग से शादी कर लो। अनियन कहता है, मैं ऐसा नहीं कर सकता। अनियन की मम्मी उसे समझाती है कि तुम्हारे पास अभी भी रुई रुई, सियान और चिंगचिंग हैं, इसलिए तुम्हें जिंदगी में आगे बढ़ना होगा। कुछ देर सोचने के बाद अनियन हाँ कहता है और उसकी मम्मी खुश होकर वहां से चिंगचिंग के पास जाती हैं और उसे आराम करने के लिए कहती हैं। अनियन की मम्मी के जाने के बाद अनियन का असिस्टेंट कहता है, सर आपको सब कुछ सच पता है तो फिर आप चिंगचिंग से शादी क्यों कर रहे हो?
अगले सीन में हम देखते हैं अनियन चिंग चिंग के साथ शादी करने लगता है। जब वो दोनों आगे बढ़ते हैं तो वहां पर नियन नियन का फोटो होता है और चिंग चिंग वो फोटो देखकर डर जाती है। एनियन चिंग चिंग को बहुत परेशान करता है और कहता है, अभी तो तुम्हारे लिए और भी सरप्राइज है। थोड़ी ही देर में वहां एक लड़की आती है जो बिल्कुल चिंग चिंग जैसी दिखती है और कहती है, मैं असली चिंग चिंग हूँ, जो लड़की स्टेज पर है वो नकली है। वो लड़की सबके सामने कहती है, मैं असली चिंग चिंग हूँ, अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप टेस्ट करवा लो। असली चिंग चिंग इस टेस्ट के लिए नहीं मानती, लेकिन अन येन अपने असिस्टेंट को बोलकर दोनों का टेस्ट करवाता है। टेस्ट के बाद पता चलता है कि जो चिंग चिंग ब्लू ड्रेस में है वही असली चिंग चिंग है, क्योंकि उसके पास एक किडनी है और उसके हाथ पर केमोथेरेपी का निशान भी है। वाइट ड्रेस वाली चिंग चिंग जो असल में सच्ची चिंग चिंग है वो इस बात को नहीं मानती और अपने बेटे को अपने पास बुलाती है, लेकिन ब्लू ड्रेस वाली चिंग चिंग भी अपने बेटे को बुलाती है और इस तरह सबके सामने दो चिंग चिंग और दो सियन होते हैं। जैसे ही वहां पर पुलिस और कुछ गुंडे आते हैं तो असली चिंग चिंग नाटक करने लगती है और ब्लू ड्रेस वाली चिंग चिंग की तरफ इशारा करके कहती है कि ये असली चिंग चिंग है। बातों ही बातों में चिंग चिंग अपने सारे गुनाह कबूल करती है और गलती से सबके सामने बताती है कि उसने और सियान ने मिलकर नियन नियन को मारा और रुई रुई को भी गिराया था। ये सुनकर अनियान को बहुत गुस्सा आता है और वो चिंग चिंग को चिल्लाने लगता है, जिस पर चिंग चिंग ब्लू ड्रेस वाली लड़की को असली चिंग चिंग बताती है। ब्लू ड्रेस वाली लड़की चिंग चिंग के सच बोलने पर अपने चेहरे से मास्क हटाती है और सब उसे देखकर हैरान रह जाते हैं। अनियान जब उस लड़की को देखता है तो उसे ऐसा लगता है कि वो नियन नियन है, लेकिन वो लड़की बताती है कि मैं सिर्फ यहाँ चिंग चिंग का सच सबके सामने बुलवाने आई थी। वो लड़की अनियन को कहती है, मरने के पहले नियन नियन ने मुझे आपको एक मैसेज देने के लिए बोला था और वो ये था कि मैं ना आराम से जी पाऊँ और ना खुश रह पाऊँ, मैं अकेली रह गई थी और इसलिए अब तुम्हें भी अकेले रहना होगा। एनियन अपने असिस्टेंट को कहकर चिंग चिंग और उससे रिलेटेड सभी लोगों को पुलिस के हवाले करता है और फिर सबके सामने कहता है कि मैं अनियन आज कंपनी से रिजाइन कर रहा हूँ और आज से ये कंपनी मेरी बेटी रुई रुई की है। जब तक रुई रुई 18 साल की नहीं होती तब तक कंपनी को फू जेकाई संभालेगा। हमारी कहानी यहीं ख़त्म होती है और अनयान वहाँ से ये कहकर चला जाता है कि अब से मैं अकेला रहूँगा।